जय हिंद बंदे मातरम दोस्तों आज की वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और लोजी लेके आए गया हूँ भारत के इतिहास का एक ऐसा वीडियो जिसने मुसलमानों को ही नहीं गैर मुसलमानों को भी सोचने पे मजबूर कर दिया, क्वेश्चन करने पे मजब मानों के भी उन्होंने भी इसलाम के ओपार क्वेश्चन उठाना शुरू करे और जो मुसलिम चैनल बने थे हिंदूों के ओपर क्वेश्चन उठाना शुरू करे और इसी भीच में हमारे जैसा एक आम आदमी भी इन जैसे वीडियो को देख कर ज्धन्जोर जाता है, आपको ये भी बताऊंगा जो सवाल यहां पर उठते हैं तो उनका आपको कैसे जवाब ढूणना है तो आपके लिए काफी इंटर्टेनिंग होने वाला वीडियो तो वीडियो पूरा जुरूर देखिएगा तो लेट्स स्टार्ट सुदस्तो ये वो वीडियो था तो भाई साब सामने खड़े हैं इन्होंने बहुत ही बढ़िया काम किया था ये बोल के और इन्होंने एक खुद के धर्म में बहुत सारी कमिया थी लेकिन ये दूसरे के धर्म पे क्वश्चिन ऊठाते थे पर इससे अच्छाई हुआ के ए extraordin स हमें सच्चाई का पता चला तो भेले देख लेता हूं ये वीडियो एक बहुत फेमस मशूर तेहवार जो अब भी चल रहा है वो है गनेश चतूर्थी आप जानते गनेश को गनेश चतूर्थी गनपती जानते गनपती बने जानते कश्मीर में गनपती नहीं बनाते लेकिन जहां से मैं आ रहा हूं महराश से और बाकी इलाकों में हिंदुस्तान में एक तहवार है जिसे कहते हैं गनेश चतूर्थी गनपती अगर कोई हिंदू दोस्त मेरा मुझे पहवार के लिए बुराता है और परशाद देता है आम तोट पे हम सब मसल्माण जानते हैं हम सब मसल्माण जानते हैं कि परशाद खाना हराम है क्यूंके अल्ला सुबहानल ताला ने कमस ख़ंख चार जगे वाज़े तोर में फरमाएं सुरे बक्रा सुरा नम्र 2 आयत नम्र 173 सुरे माइदा सुरा नम्र 5 आयत नम्र 3 सुरे अनाम सुरा नम्र 6 आयत नम्र 125 और सुरे नहल सुरा नम्र 14 आयत नम्र 115 में अपके लिए हराम है मरावा गुश खुन वो खाना जिसके ओपर गैर अल्ला का नाम लिया गया है जो भी खाना जिसके ओपर अल्ला के इलावा किसी और का नाम लिया गया है हम जानते हैं के वहरा में लेकिन जब हमारे हिंदू दोस्त हमें बुलाते हैं पूजा के लिए और जब प्रसाथ पेश करते हैं हम उसका दिन नहीं तोड़ना चाहते हैं हम क्या करते हैं हम बिस्मिल्ला बोल के खाले पे कल हम बिस्मिल्ला बोल के शराप पिंगे पर्फू बिस्मिल्ला बोल के हन्वीर का खोच खाएंगे क्या होगा मैं मुस्लिम उम्मा को हम मुğı μην हैं खूज सकते हम हमारे गैर मुसल्मान दोस को नाराज नही करना चाहते हैं हम समझ़ते हैं कि अगर मैं कहूंगाँ के भैसाफ नहीं कहूंगा तो उसका दिल तूट जाएंगा हम को हमारे गैर मुसल्मान के दोस्टी जदा मुहबत है अल्ला से जाद है हम हमारा मूँ भी नहीं खोल सकते हैं इसलाम की दावत देना बहुत आसान है अल्ला ताला फर्माते कुरान मजिद में किस तरी के दावत दी जानी चाहिए जैसे मैं कहरा था मिसाल के तोर पर अगर बंबई में कोई हिंदू मेरा दोस्त मुझे अगर गनेश के पूजा के लिए बुलाएंगा और मुझे प्रसाद देंगा तो मैं एक आसान सावर उसे पूछूँगा यह गनेश कौन है यह गनबती कौन है तो हिंदू दोस्त मुझे कहेंगा कि यह गनेश जो है वो हमारा भगवान है वो शिवा भगवान का बेटा है और ये उनके किताबों में लिखावा है कि गनेश भगवान शिवा भगवान का बेटा है और एक दिन जब भगवान शिवा अपने घर के भार निकलते हैं उनकी बीवी पारवती अपने जिसम से मेल निकलती है और एक बेटा बनाती है और वो कहती है उस बेटे से कि घर के भगवान शिवा वापिस अपने गर पर लोटते हैं और जब घर में जाते हैं उसवक्ड उनका बेटा उन्हें रोग देता है और आप इस घर में नहीं जा सकते हैं आप दाखिल नहीं हो सकते क्योंकि मेरी मा आराम फर्मा रही है शिवा तेश में आके अपने बेटे के गर्द मुरा रहते हैं तो मैं कहूंगा मेरे हिंदू दोस्ते आपका भगवान अपने बेटे को नहीं पैचान सका कल जब मैं मुश्किल में रहूंगा तो मुझे कैसा प हिंदू दोस्त आप से कहेंगा आपको कहने की जरुवत में और एक कहानी आगे बढ़ती है कि भगवान अपने बेटे का सर इतना दूर उड़ा दालते कि वापिस नहीं लेकिया सकते तो लोगों से कहते कि पहले जानवर जो नस्दीक में आएंगा आएंगा उसकी गर्दन उड़ाओं मेरे पास लिकाओ तो पहला जानवर जोन के सामने आता है वहाथी तो हाथी की गर्दन उड़ाते और शिवा के पास लेकिया आते और भगवान शिवा अपने बेटे के फिर पर लगाता है और वुजूद में आता है गनपती एक लड़का जिसके सिर की जगा है हाथी कफिर मैं कहूंगा अब इसको भगवान मांते मैं अदोस कहेंगा अरे जाने देना जाकिर ये तो कहानी है अरे लिकिंग ये आपका भगवान है क्या अरे जाकिर जाने देना ये तो सिर्फ कहानी है मैं कहूंगा आप मुझे ताबिद करके दिखाओ कि गनिज भगव हुआ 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 है और इस वह दासा ने हमें किसी भी गैर मुसल्मान के खुदा को गाली नहीं देना चाहिए अल्ला तरह फर्माते हैं पुरान मज़िद में सुर आनाम में सुरा नमर 6 आयत नमर 108 में आप वो लोगों जिनकी वो पूजा करते हैं जिन लोगों की वो अल्ला के इलावा पूजा करते हैं उनको आप गाली मत दो जिन लोगों की वो पूजा करते हैं अबादत करते हैं अल्ला के इलावा उन लोगों को आप गाली मत दो नहीं तो जहालत में वो लोग अल्लाफ सुभानलाबोतादा को गाली देंगे तो हमें गैर मसल्मानों के भगवान को गाली देना हराम है तो हमें कुछ नहीं कहना चाहे सिर्फ पूछ नहीं ये कौन है और वो हिंदू या वो गैर मुसल्मान अपने आप अपना काम करेंगा आपको उन्हें बुरा भरा नहीं कहना चाहिए इसलाम में जावत नहीं है लेकिन ये तो पूछ सकते कौन है ये आपका गरिश कौन है आपका भगवान कौन है मुझ तो खोलो हम मुझ खोल देते तर्पे है अगर वो अल्ला फामले से अल्ला ओमनी प्रेज़न है तो मुहमद साहब उनको साथ में आसमान पर मिलने कैसे जाए उपर हाती का सर है नीचे इनसान की बॉड़ी है तो आपके देख लेना जब तक तक तुम लोगों को बेसिक कॉंसेप्स लियर नहीं है यह जोकर नाला जैसे लोग तुमको बेवकुफ बनाते ही रहेंगे ठीक है आप यहाँ पे इसने यह बोला कि भाई यह कैसा मतलब यह क्या डिजाइन है उपर हाती का सर है नीचे इनसान की बॉड़ी है तो भाई साब पहले खुद की थाली में देखो सलल्लाहु वाली वस्सलम मुहमद साब जिसको आप आफरी पैगंबर मानते हो उन जब पोचे कि शबे मिरास की रात क्या हुआ था शबे मिरास की रात में मुहमद साब येरुसलम से एक हाइबरिड गधी पे बैटके आसमान में गए थे स्पेस में गए थे साथमें आसमान पर अल्ला मिया से मिलने यहाँ पे दो जूड बोले गए हैं अगर वो अल्ला फार्मलेस हैं अल्ला आमनी प्रेजेंट हैं तो मुहमद साब उनको साथमें आसमान पर मिलने कैसे जा सकते हैं मतलब आल्ला यहाँ पर नहीं है मतलब वो आपनी प्रेजेंट नहीं है ठीक है मतलब वो फार्मलेस भी नहीं है जो फार्मलेस है उसको कैसे मिल सकते हो उसके सिर्फ आवाज सुन सकते हो जिसे जिब्राइल ने सुनी थी, यहां पर तुमारी चोरी पकड़ी जाती है, और दूसरी बात, जिस गधी पर बैठ कर गए थे, सुनो ध्यान से, जिस गधी पर बैठ कर गए थे, वो कैसी थी जड़ा फोटो देखी है, ठीक है, देख लो, देखो भाई, इनका खुद के थ जिब्राइश्वर के अलग अलग नाम हैं, और यहां पर इनको जो नभी है, यह भाई साब हाइब्रिड गधी, जिसकी बाडी, टोटल बाडी गधी की है, लेकिन उसकी उपर का हिस्सा महिला का है, और यह महिला के गधी पर बैठ के भाई साब लाइट की स्पीड से, पेस स्पीयर ओजोन तक लेयर तक सही मान सकते हैं, वहां पर हवा हो सकती है, उसके स्पेस में हवा है क्या है, तो वहां कैसे चले गए, तो पहले खुद की थाली देखो, फिर दूसरों पर कमिया निकालो, ठीक है, जिब दूसरों को को कोट करते हो, तो उसके ऑथेंटिक सोर्स कोट करी, तो अभी एक और वीडियो इसमें मैं एड किया है, वह दिखना भी जरूरी है, क्योंकि उसके बिना फिर सारा समझ में नी आएगा, तो फाइदा कोई नी है, तो यह भी देख लेते हैं, नतन धरम, सारे इंसान एक जैसे नहीं है, सारे जीव एक जैसे नहीं है, तो सारे इंसान एक जैसे नहीं है, बहुत सारे डिफरेंसेज हैं इन देर माइंडसेट, ठीक है, तो मैंने और इसपे एक वीडियो बना चुका हूँ, जो mind psychological mindset है, उसके बैसिस पे जो features बनाए है, नेचर ने, ठीक है, तो यह feature कौन कौन से है, सत्वगुण, रजगुण, मैं already वीडियो बना चुका हूँ, जाके देख लेना बाद में, ठीक है? तो इंसके बैसिस पे जीव को डिफरेंशिट किया जाता है, ख्लासीफाइ किया जाता है जैसे कि हर बच्चा मेडिकल साइंस नहीं पढ़ सकता, तो वो जाएगा फिर कहाँ पे, एंजिनरिंग में, फिर अगर वो भी नहीं पढ़ा तो कहाँ साइगा, आर्ट्स कॉमास में जाएगा, वो भी नहीं पढ़ पाए तो कुछ और करेगा तो जिसके जैसी इंट्रेस्ट लेवल होगा, जिसके जिसका साइकोलोजिकल लेवल होगी, उसके अपरडिंग लेवो चूज करता है तो शुरू में क्या होता, जो वेड का नॉलेज दिया था, वो रिशीम उन्यों का दिया था ठीक है, और मैंने पहले भी पहले एक्स्प्रेन किया है, कि हाव वेडास वेड कैसे मिले, कि उनको ही क्यों मिले, वो भी बताया मैंने तो वेडि ग्यान जो है यह एक प्यूरिस्ट फॉम का ग्यान है, तो उस ग्यान को ग्रहन करने के लिए और उसका परसेप्शन क्रिएट करने के लिए उसको understand करने के लिए आपके पास वह qualification होनी चाहिए, ठीक है, if you want to become a doctor, तो just because you cannot just go and gain knowledge, आपको समझ में तो आपकी mindset तो होना चाहिए, कि मैं उस लायक हूँ, मैं चीज़ को समझ सकूँ, अगर जब नहीं समझ पाओगे, तब क्या कर सकते हो, कुछ और चूज कर सकते हो, उस तरीके से जो वेदिक ज्यान मिला है ना, उस वेदिक ज्यान को समझने के लिए ध्यान से सुनना, वेदिक नौलेज को, वेदिक मंतरास को समझने के लिए, उस qualification भी होनी चाहिए, लेकिन जो कि सारे इंसान एक जैसे नहीं है, उनमें डिफरेंसे से, उनके mindset में, कौनवें स सात्विग राच सिख ताम सिख, ठीक है, तो जरूरी नहीं कि हर एक इनसान को वेदिक ज्यान समझ में आए, जरूरी नहीं कि हर एक को medical science समझ में आए, जरूरी ये भी नहीं कि हर किसी को कौमार समझ में आए, तो वेदिक शास्त्रा जो है ना, इसमें दो टाइप है, शू पुरान अभ है क्या? वेड क्लियर हो गया? देखे दोस्तों, जिनको वेड समझ में नहीं आता है, उनको वेडिक कंसेप्त, जिहां से सुनना, उनको वेड के कंसेप्त पुरानों के जरीए समझाय जाते हैं, स्टोरी टेलिंग करके, ठीक है? इसलिए आपने देखा होगा जो commerce का बच्चा है, उसको H2O क्या होता है, H2SO4 क्या है, उसको नहीं पता, लेकिन वो किसको पता है, जिसने chemistry पढ़ा है, तो जो commerce का बच्चा होगा, उसको accounting के language में समझाया जाएगा, tally के language में समझाया जाएगा, तो जो जैसा है, mentally stable है, उसके accordingly उसको ज्ञान मिलेगा, ठोटोड लोगों जो है जुख गये उनके सामने, तो जो तमगोनी लोग है खास करके, चांचे क्तिन गोल्ची होता ROB, चांचीत है, जादा मेहनत करते हैं और उनकी IQ लेवल भी नहीं कह सब्रक्का है, उनकी concentration, उनका प्छता हैं, तो वो तमोगुण में इसलिए तो है, वो है इसलिए वो चीजों को वैदिक नौलेज को समझने में दिक्कत आती है पर जो कि वो इंसान है, ज्यान लेना ज़रूर है, तो रिशीम उन्हें ने क्या किया, उनके लिए, उनके लिए एक अलग सा सेक्षन बनाया, ताकि वो भी ज्यान से जोड़े रहे, इसलिए पुरानों का संचय किया गया, ताकि उनको इस स्टोरी टेलिंग करके समझाय जा सक इसलिए आपना देखा होगा, मैं एक एक एकजांपल देता हूँ, ब्रह्मा विष्णु महेश, ठीक है, पुरानों में इन तीनों की फोटोज हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश की, बरबर है न, बट अकॉर्डिंटो वेदास, ब्रह्मा विष्णु महेश कौन है, ब्रह्म पालने पोशने वाला, शिव माने कौन, महेश माने कौन, डिस्ट्रक्शन करने वाला, तो यह contradictions क्यों है, भाल यह contradictions नहीं है, जिसकी जितनी लेवल होगी understanding कि उसके अकॉर्डिंग लिए हम उसको समझाते हैं, जो A क्लास का बच्चा है, B क्लास का बच्चा है, C क्लास का किसे को शायब कहानियों में इंट्रेस्ट होगा, जैसे कि आपने देखा न, थ्री डेट्स फिल्म आई थी, ठीक है, तो थ्री डेट्स फिल्म देखने के बाद बहुत सारे लोगों ने बच्चों ने रट्टा मारना छोड़ दिया, क्योंकि लोग पिंच करने लगे न, च क्या भी आहां या, रट्टा नहीं माना चाहिए, तो लेकिन कब हुआ, फिल्म देखने के बाद, तो उसी तरीके से ग्यान तो मिलके लेकिन तरीका चेंज हुआ न, उसी तरीके से वेद और पुरान जो है, सबसे पले वेद आया, लेकिन ज़रूरी जबरदस्ती थोड़ी कि वेद सबको समझ में आए, तो जिनको समझ में नहीं आता है, उनके लिए क्या है, पुरान है, अब आप बोलगे, वेद और पुरान तो टोटल आपोजिट है, यह अभी हुआ है, भाया, जब पुरान नहीं रचे गए थे न, तो वेद को ही सपोर्ट करते थे, तो मैंने कि वेद सबसे पहले सरवत चाहेंगे, और उसके बाद वेद को सपोर्ट करने वाली कोई भी किताब हो, या कोई भी ज्यान हो, तो उसको आप अपनाईए, क्योंकि वैदिक नौलेज जो है, यह नेचर का नौलेज है, ठीक है, चाहे पुरान हो, रामान हो, माभारत हो, या क्रिशानिटी की बाइबल हो, या इसलाम का कुरान हो, ज्यान कहीं से भी मिल सकता है, मैंने क्या कहा था, ज्यान किसे मिलता है, ज्यान इंद्रियों से, जानवार किताबे बढ़ते हैं, नहीं बढ़ते हैं, फिर भी मिलता है ज्यान उनको, तो हमारे पास तो इतनी सारी कित किया और ये वो फ़स्ट टाइम मेरे मन में सबाहOOल पाल किया था किया । जानना है कि भागवान क्या है, धरम क्या है जो पुराण है वो वेदों के ग्यान को लोगों को समझदने के लिए बना कीगे वेड़ी तो सब हमारे इक बोनीयो ने जो अपने दिव्य दृष्टी से या अपनी अंतरात्मा से देखे और उसको उस तरह से बनाने की कोशिश की है तो होप करता हूँ दोस्तों आपको ये समझ में कुछ आया होगा और ये जाहिल जाकिर नायक जैसे लोग जो अभी देखा आपने कैसे गधी का फोटो था जो गधी गलब गई थी मिराज कुछ कहते हैं उसे तो मिराज उपर गई थी तो उस पर आप उस क्वेश्चन करिए जब भी आपसे कभी भी कोई कुछ पुछेगा तो आपको काउंटर क्वेश्चन करना है डरना घबराना नहीं है कि भीया वो मेरे सास्त्रों में तो गलत हो गया ये तो हमारे सनादन धर्म की तो सास्त्री गलत है मैं सनादन धर्म छोड़ दूँगा ये दर्म मानवता का गभी भी छोड़ा नहीं जाता है और वेद का मतलब होता है और वेद जो है वो आप आँखे बंद करो और आपको लगता है क्या सही है क्या गलत है वही वेद है तो इसी के साथ वीडियो को समाप्त करता हूँ वीडियो कर अच्छा लगए वीडियो को लाइक जरूर कीजि झाल झाल